नमस्कार दोस्तों, आज जो न्यूज़ पर हम बात करने वाले हैं वह एक बयान को लेकर है। चलिए देखते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति Joe Biden ने Pakistan को दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक का करार जो है वो दिया है, जिनके पास परमाणु हथियार मौजूद हैं। डेमोक्रेटिक पार्टी की चुनाव अभियान समिति के स्वागत समारोह में बाइडेन ने कहा, मुझे लगता है कि शायद दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है Pakistan, जो बिना किसी सामंजस्य के परमाणु हथियार संपन्न राष्ट्र है। व्हाइट हाउस की वेबसाइट पर उनकी स्पीच की ट्रांसक्रिप्ट अपलोडेड है। अमेरिकी राष्ट्रपति ने यह टिप्पणी वैश्विक स्तर पर बदलते भू राजनीतिक स्थिति के संदर्भ में की है। उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि दुनिया तेजी से बदल रही है और देश अपने गठबंधनों पर पुनर्विचार कर रहे हैं और इस मामले की सच्चाई ये है कि मैं वास्तव में इस पर विश्वास करता हूँ कि दुनिया हमारी ओर देख रही है। मजाक नहीं है, यहाँ तक कि हमारे दुश्मन भी यह पता लगाने के लिए हमारी ओर देख रहे हैं कि हम इसको परिस्थिति को कैसे संभालते हैं, क्या करते हैं। बहुत कुछ दांव पर लगा है। Joe Biden ने हम इस बात पर जोर देते हुए कहा है कि अमेरिका के पास दुनिया को उस स्थान पर ले जाने की क्षमता है जो पहले कभी नहीं हुआ है। अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा कि क्या आप में से किसी ने कभी सोचा था कि क्यूबा मिसाइल संकट के बाद एक रूसी नेता आएगा जो सामरिक परमाणु हथियारों के उपयोग की धमकी देगा, तीन चार हजार लोगों को मार सकता है और इससे जायज़ ठहरा सकता है। क्या किसी ने सोचा था कि हम ऐसी स्थिति में होंगे जहां चीन, रूस, भारत और Pakistan के सापेक्ष अपनी भूमिका का पता लगाने की कोशिश कर रहा है? अपने चीनी समकक्ष शी जिनपिंग के बारे में बात करते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति ने उन्हें एक ऐसा बत-, व्यक्ति बताया जो जानता था कि वह क्या चाहता है, लेकिन उसके समक्ष समस्याओं की एक विशाल श्रृंखला थी। बाइडेन ने कहा, रूस में जो हो रहा है हम उसको कैसे संभालेंगे और मुझे लगता है कि शायद दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है Pakistan, जो बिना किसी सामंजस्य के परमाणु हथियार संपन्न राष्ट्र है। इस सप्ताह की शुरुआत में यह सामने आया कि Pakistan, जो कभी वॉशिंगटन डीसी का एक प्रमुख सहयोगी था, अमेरिकी राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति 2022 में उसका उल्लेख भी नहीं किया गया था। इसमें चीन को अमेरिका का सबसे परिणामी भू राजनीतिक चुनौती बताया गया। इस 48 पृष्ठ के दस्तावेज में दक्षिण और मध्य एशियाई क्षेत्र में आतंकवाद और अन्य भू रणनीतिक खतरों का उल्लेख है, लेकिन हाल के दिनों के विपरीत यह Pakistan को उन खतरों से निपटने के लिए आवश्यक सहयोगी के रूप में उल्लेखित नहीं करता है।
Pakistan 2021 के रणनीतिक पत्र में भी नादारद था। इसे Joe Biden के नेतृत्व वाले प्रशासन की ओर से Pakistan के साथ एक अलग अमेरिकी संबंध बनाने की पारस्परिक इच्छा को प्रतिबिंबित करने के रूप में देखा जा रहा है। तो दोस्तों, यही था Joe Biden का बयान। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.